हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ने वाले हैं कक्षा आठवीं की प्रश्न वाली एक। तो प्रश्न वाली 1.1 का पहला क्वेश्चन है आपके पास, दो बटा तीन माइनस दो बटा तीन गुणित तीन बटा पाँच प्लस पाँच बटा दो माइनस तीन बटा पाँच गुणित एक बटा छः। तो प्रिय छात्रों, इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको दो बेसिक चीज़ें याद होनी चाहिए, दो नियम बोल सकते हो आप इसको। ये होता है आपका एक क्रमविनेयता का नियम और एक होता है आपका वितरण का नियम। वितरण नियम लिख सकते हो आप इसको, कोई दिक्कत नहीं। ये अब क्रमविनेयता का नियम क्या होता है, बिल्कुल आसान भाषा में समझ लो। आपका यहाँ लिख दूं मैं दो बटा सॉरी दो गुणित तीन और एक हो जाएगा आपका तीन गुणित दो, यानी कि मैंने क्या किया, दो गुणित तीन लिखा पहले, फिर तीन को आगे कर दिया, तीन गुणित दो हो गया, लेकिन आंसर तो आपका सेम ही आएगा सिक्स, यानी कि छः आंसर आ रहा है आपका। हमने कुछ नहीं किया, संख्या को सिर्फ क्रम यानी क्रम बदला उनका, यही होता है आपका क्रमविनेयता का नियम। बिल्कुल शॉर्ट तरीके से समझाया मैंने आपको, आशा करता हूँ समझ में आया होगा। अब दूसरा है वितरण का नियम। अब देखो दोस्तों, यहाँ हो गया ए गुणित बी, फिर हो जाएगा गुणित बी गुणित सी। अब वितरण का नियम में क्या होता है, जो भी आपके पास संख्या दी होती है उसमें जो आपको कॉमन दिखता है, दो पेयर बनाते हैं, उसमें जो कॉमन दिखता है वो बाहर निकल जाता है और जो बचता है वो कोष्टक में आ जाता है। तो यहाँ आपको कॉमन क्या दिख रहा है, बी, तो बी बाहर कर लो और जो बचा है वो अंदर लिख लो, तो ए गुणा सी। अब आपको ऐसा ही चाहिए तो फिर इनका गुणा कर लो तो सेम आ जाएगा, ये हो जाएगा बी गुणित ए, फिर हो जाएगा बी गुणित सी, सेम कंडीशन हो गया, यानी कि आपका कॉमन निकल के आ गया। तो कॉमन का जो निकल निकलता है उसका कोष्टक में गुणा करते हैं तो यही आ जाता है। आशा करता हूँ आपको ये दोनों नियम समझ में आया होगा। तो आइए अब सवाल पे आते हैं। सबसे पहले क्रमविनेयता का नियम लागू करेंगे तो ये हो जाएगा आपका माइनस दो बटा तीन गुणा ये पेयर बन रहा है एक, एक ये बन रहा है और एक ये बन रहा है, यानी कि पहले इसको लिखते हैं फिर इनको क्रम विनय कर लेते हैं, क्रमविनेयता का नियम के अनुसार आगे लिख लेंगे और इसको पीछे लिख लेंगे। तीन बटा पाँच, ये हो जाएगा आपका माइनस तीन बटा पाँच गुणा एक बटा छः और जो बचा है वो लिख लो अब, तो प्लस पाँच बटा दो बचा है। अब आपको दिख रहा होगा कोई कॉमन संख्या दिख रही है आपको, दिख रही है बिल्कुल। ये है आपका तीन बटा पाँच और तीन बटा पाँच इधर भी है, यानी कि एक पेड़ तो ये बन रहा है, एक पेड़ ये बन रहा है, तो दोनों पेड़ में से कॉमन क्या निकल रहा है, तीन बटा पाँच। तो तीन बटा पाँच निकाल लो कॉमन, कोष्टक, अब जो बचा वो लिख लो। तो यहाँ क्या बचा आपका, एक तो ये बचा, एक ये बचा, तो ये हो जाएगा दो बटा तीन और ये एक बटा छः बचा, तो ये माइनस ऐसा कैसे रहेगा, गुणा तो बाहर आ गया, कोई दिक्कत ही नहीं, तो ये माइनस एक बटा छः कोष्टक बंद, और जो बचा है वो लिख लो प्लस पाँच बटा दो। अब तीन और छः का एलसीएम निकालेंगे हम। तो तीन और छः का एलसीएम निकालने का सबसे अच्छी तरीका ये है कि दोनों के पहाड़े में ऐसी कौन सी संख्या है जो सबसे छोटी संख्या होती है, दोनों के पहाड़े में ऐसी कौन सी संख्या है जो आती है, पहाड़े में तो आती है लेकिन सबसे छोटी हो। तो छः छः के पहाड़े में आता है बिल्कुल, और तीन के पहाड़े में भी छः आता है, तो आपका एलसीएम क्या बनता है, छः। अब जिसको ये समझ में नहीं आया मैं इसको यहाँ बता देता हूँ एलसीएम निकाल के। तीन और छः का एलसीएम निकालेंगे तो तीन तो ऐसा कैसे ही, ये दो त्रिया छः, फिर तीन का जाएगा तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, और इनका गुणा ही अपना एलसीएम होता है, तो दो त्रिया छः, ये छः एलसीएम हो गया, ये छः। अब जो एलसीएम आया आपका, अब जो बट्टे में जो संख्या है उसका भाग इस एलसीएम में देना है। तो तीन का भाग हम छः में देंगे, कितनी बार जाएगा, दो बार, तीन दो छः, उसी दो का गुणा आपको ऊपर करना है, तो ऊपर क्या आपका माइनस टू, तो ये हो जाएगा आपका माइनस टू गुणा टू, बीच में माइनस है, कोष्टक लगा लो, कोई दिक्कत नहीं। फिर छः का भाग छः में देंगे, कितनी बार जाएगा, एक बार, एक का गुणा ऊपर करेंगे तो एक गुणा एक, यहाँ तक तो समझ में आया ही होगा आपको। अब नीचे चलते हैं, ये तो आपका ऐसे ऐसे बचा ही है, लिख लो, हमने सिर्फ अभी एलसीएम किया था, ये भी आपका बचा हुआ है, ये भी लिख लो। अब एलसीएम सोल्व करेंगे तो ये ऐसा कैसा लिख लो, ये दो दो चार, तो चार कहाँ के आएंगे, माइनस के, क्योंकि माइनस लगा हुआ है, माइनस प्लस माइनस होता है। फिर बीच में माइनस, एक का गुणा एक में करेंगे तो एक ही आएगा, बटा छः, फिर कोष्टक बंद, प्लस पाँच बटा दो, ऐसा कैसे लिख लो बचा हुआ। अब फिर कोष्टक सोल्व करेंगे तो तीन बटा पाँच एज it is, और माइनस चार और माइनस एक कितना होता है, मैंने क्या समझाया था, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, लेकिन आंसर क्या में आता है, माइनस में आता है। तो ये हो जाएगा आपका माइनस फाइव बटा सिक्स प्लस फाइव बटा टू। अब कोष्टक हटाएंगे और बीच में गुणा का चिन्ह लगाएंगे, सवाल सोल्व करना हमको। अब गुणा ये हो जाएगा फाइव सिक्स माइनस के, अब जो कट रही वो संख्या काट लो, तो पाँच से पाँच कैंसिल, फिर तीन से छः कट जाएगा, तीन एक कम तीन, तीन दो छः, ठीक है, प्लस पाँच बटा दो ऐसा ऐसा बचा है, लिख लो। फिर यहाँ क्या बचा है, एक तो आपका बचा माइनस का एक, क्या बचा, एक तो माइनस का एक, नीचे बचा आपका दो, यहाँ है आपका पाँच बटा दो, फिर यहाँ एलसीएम ले लो, एलसीएम नहीं आता है, देख लो इधर, दो और दो का एलसीएम हमेशा दो ही होता है, दो एक कम दो, दो एक कम दो, तो एलसीएम क्या आएगा आपका दो, ये दो। फिर दो का गुणा आप दो का भाग दो में देंगे, कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा, उसी का गुणा आपको ऊपर करना है, तो माइनस एक गुणित एक बीच में प्लस, फिर दो का गुणा दो का भाग दो में करेंगे, कितनी बार जाएगा, एक बार, उसी एक का गुणा आपको ऊपर करना है, तो एक बार गया तो पाँच गुणा एक लिख दूँ मैं। अब देखो ये कितना हो गया आपका, एक एकम एक, तो माइनस का एक प्लस पाँच एकम पाँच, नीचे आपका दो बचा ही है, तो यहाँ लिख रहा हूँ मैं बराबर करके, तो माइनस का एक और प्लस का फाइव यानी कि घटेगा, तो प्लस के फाइव में से माइनस का एक गया तो कितना बचा, फोर। अब फोर क्यों बचा, क्योंकि बड़ी संख्या आपकी इकाई में प्लस में, इसलिए प्लस के फोर बचे और नीचे दो। अब कट जाएगा, दो एकम दो, दो दो चार, तो आपका आंसर निकल के आएगा दो। आशा करता हूँ दोस्तों ये सवाल आपको समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you दोस्तों।